वेल हेलो दोस्तों, सभी को पता है कि पिचिंग हमारे म्यूज़िक प्रोडक्शन में कितना इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि वो हर एक स्टूडियो में यूज़ होता है। मतलब कितना भी अच्छा सिंगर हो पर पिचिंग तो यूज़ होगी ही होगी। अब डिपेंड करता है कि वो किस कितनी ज़्यादा डीप पिचिंग करते हैं, वो उसकी बात की बात है। तो अभी फ़िलहाल इस वीडियो में एक बिल्कुल परफेक्ट पिचिंग का मेथड बताऊंगा जो प्रोफेशनली होता है हर जगह। वो कैसे होता है? अब जैसे कि हम नॉर्मल Autotune यूज़ करते हैं तो उसमें क्या होता है, हम Autotune यूज़ कर देते हैं बट वो वोकल के साथ कैसा लगता है, जैसे कि एक कोटिंग सी कर दी है रोबोटिक लेयर की वोकल के ऊपर, वो अजीब सा साउंड कर रहा है। अब जैसे कि हम इस वोकल को सुनेंगे तो ये मेरा एक प्रोजेक्ट था जिसका जो मेरे पास आया था म्यूज़िक बनाने के लिए, तो ये कंप्लीट हो चुका है, तो ये मैंने सबमिट भी कर दिया है।
ਹੱਥ ਤੇਰਾ ਫੜਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਵੈਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲਾਂ, ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਦੂਰੋਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ।
तो क्या है, मैंने ऑलमोस्ट बहुत ज़्यादा किया वो Autotune लेवल, मैं कम कर सकता हूँ यहाँ से, तो थोड़ा सा और नेचुरल हो जाएगा।
ਹੱਥ ਤੇਰਾ ਫੜਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਵੈਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ।
बट फिर भी ना जो रोबोटिक फील है वो नहीं जा रही है, वो कितना भी हम कम ज़्यादा कर लें वो नहीं आएगी। अगर मान लो मैं थोड़ा सा ह्यूमनाइज भी कर देता हूँ तो भी एग्जैक्ट
ਹੱਥ ਤੇਰਾ ਫੜਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਵੈਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲਾਂ।
तो वो ह्यूमन वाली फील आएगी नहीं, पता चलता रहेगा कि एक कुछ रोबोटिक लेयर चढ़ाई हुई है इसके ऊपर, तो हम वो हटाएंगे आज। तो अफसोस की बात है वो हम ग्राफ मोड से हटाने वाले हैं। तो जिन लोगों को ग्राफ मोड से नफरत है इसके, तो उनके लिए एक सॉल्यूशन बता देता हूँ मैं। ग्राफ मोड पिच करेक्शन के लिए यूज़ मत करो, पिच करेक्शन करो न्यूटोन से। न्यूटोन में पिच करेक्शन करना काफ़ी ईजी है, ठीक है। उससे पिच करेक्शन कर लो, उसके बाद ग्राफ मोड में जाओ, अपना स्केल सिलेक्ट करो, बाकी सब कुछ ऐसे ही रहने दो और इसे कर लो यहाँ से डिटैच। तो अभी हमारी पिच तो करेक्ट है, जैसे कि न्यूटोन से हमने ठीक कर ली। उसके बाद क्या करना है हमको, जो मैं यहाँ पे दिखाऊंगा वो चीज़ें करनी है। अभी यहाँ से ट्रैक पिच, तो मैं इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, बहुत पहले वीडियो बनाई थी, तो मे बी क्वालिटी उतनी अच्छी ना हो वीडियो की। आगे चल के मैं इन डेप्थ वीडियो बना दूंगा ग्राफ मोड में। मैं पहले भी बना चुका हूँ, बहुत पहले बनाई थी, बहुत ज़्यादा पहले बनाई थी। तो उस टाइम तो मैं फेस कैम भी नहीं करता था, तो उस टाइम की वीडियो है वो। तो अभी हमें क्या करना है, ट्रैक पिच का मतलब क्या कि ये जो हमारा जो सॉन्ग चलेगा, ये जो मेरे वोकल्स चलेंगे, इनको ट्रैक करेगा और इसमें शो करेगा ये।
ਹੱਥ ਤੇਰਾ ਫੜਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਵੈਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲਾਂ, ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਦੂਰੋਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ। ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਦੂਰੋਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ।
हम ज़्यादा बड़ा नहीं लेते, हम इतना सही सॉन्ग ले लेते हैं। तो देखिए जितना हमने वोकल है हमारा सारा वोकल हमने ले लिया है, जितना ही मुझे लेना था। तो अभी मैं ट्रैक पिच को कर दूंगा इधर बंद, ठीक है। तो अभी इसने हमको दिखा दिया है इधर कि देखो तुम्हारा सॉन्ग इतना इतना है यहाँ पे, कि यहाँ से जितने भी। तो बट हम अभी इस पर काम कैसे करेंगे, सिंपली ये जो बटन दिख रहा है ये मेक नोट्स का, इस पर हम क्लिक करेंगे तो जितनी भी हमारी पिच है इसमें सबको उसने नोट्स में कन्वर्ट कर दिया है। तो अभी हम इसका साइज़ बड़ा कर लेंगे यहाँ से और यहाँ से इसे यहाँ से, तो ताकि देखने में हमें इजी पड़े। ऑल्ट दबाएंगे तो ऊपर नीचे जाएगा स्क्रॉल करने से, और कंट्रोल दबाएंगे तो राइट लेफ्ट, ठीक है। अभी हमको क्या करना है, हमको सिंपली ये वाला टूल लेना है। सबसे पहले हमें क्या करना है, कंट्रोल ए करके सबकी रिट्यून स्पीड फुल कर देनी है। तो अभी तो फिर सब बोलेंगे कि रोबोटिक साउंड आएगा, हाँ भाई रोबोटिक साउंड आएगा,
ਹੱਥ ਤੇਰਾ ਫੜਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਵੈਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲਾਂ।
बट अभी वो रोबोटिक साउंड जो आएगा उसे हम यहाँ से रिमूव करेंगे। जैसे कि पहले हम ये टूल लेंगे सबसे पहले, और इसको क्या करेंगे, एक बार क्लिक कर दिया हमने, सबको समझ में नहीं आएगा क्या करना है, और अब यहाँ पे दूसरी बार क्लिक करना है। तो देखो ये गायब हो गया यहाँ से। अभी हम पिच को यहाँ से फ्लैट कर सकते हैं हम थोड़ा सा और ज़्यादा। हम पर्टिकुलर नोट को उसका एक रिट्यून स्पीड दे रहे हैं। अभी यहाँ से हम यहाँ जाएंगे और इसको एक कर्व देंगे यहाँ से यहाँ तक, दिख रहा है, और बस यहाँ पे ले जाके हमने डबल क्लिक। अभी हम आगे चलेंगे नेक्स्ट नोट्स पे, किया यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ, और ये हमने डबल क्लिक, ठीक है। अभी इनकी भी हम यहाँ से रिट्यून स्पीड कंट्रोल करेंगे। तो अभी सबको समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये मैं कर क्या रहा हूँ एग्जैक्टली। पहले तो हम चला के देख लेते हैं जो हमने अभी जो यहाँ पे किया है,
ਹੱਥ ਤੇਰਾ ਫੜਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਵੈਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲਾਂ।
तो ये है क्या एग्जैक्टली। वो स्टार्टिंग वाला जो है वो भी अभी ठीक से हुआ नहीं है, क्योंकि इसमें शायद मैंने थोड़ी शिफ्टिंग में हल्की फुल्की आगे पीछे कर दिया होगा। चलो कोई बात नहीं, तो बाद में भी ठीक हो सकता है, ज़्यादा लंबा नहीं करना ट्यूटोरियल। तो देखो हम कर क्या रहे हैं, अभी मैं जूम करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने ये किया, हम इनको ट्रांजिशंस दे रहे हैं एक्चुअली। हम जैसे कि Autotune होता है वो खुद ट्रांजिशन दे, देता है किसी भी नोट को कि देखो ये नोट है, इससे इस पे शिफ्ट हो रहा है तो कितनी जल्दी और किस तरीके से शिफ्ट होगा। तो वो हर नोट को इतना स्मूथली नहीं बना पाता है, ठीक है। उसको एकदम से कई बार कई नोट होता है वो ऐसे एकदम से कट करके ले लेता है। तो हम क्या कर रहे हैं कि Autotune को ये बता रहे हैं कि देखो भाई तुम्हें इस नोट से इस नोट पे कतई स्मूथली शिफ्ट करना है, तो उसमें Autotune लेवल हमारा होगा और शिफ्ट करने का तरीका हम Autotune को बताएंगे, देखो ऐसे ऐसे शिफ्ट करना है तुमको।
तो अभी जैसे कि मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो यहीं क्लिक करना, देखो इससे पूरा आगे तक नहीं करना है, यहाँ इतना कर देना कि हाँ यहाँ से एकदम, नहीं तो बहुत ज़्यादा अननेचुरल हो जाएगा। और यहाँ से यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ, और दूसरा अगर आगे वाला नोट ज़्यादा आगे है तो बस यहीं तक करके छोड़ दो और डबल क्लिक, देखो ऐसा हो गया। अभी हम मान लो अगर हम इसको यहाँ से ज़्यादा भी कर देते हैं,
ਹੱਥ ਤੇਰਾ ਫੜਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਵੈਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲਾਂ, ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲਾਂ।
देखो जो नोट था ये वाला, कौन सी लाइन थी ये,
ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ।
देखो Autotune लगाया है मैंने उस पर अभी भी, बट वो इतना स्मूथ हो गया है Autotune लगाने के बाद कि मतलब उस पर एक लेयर नहीं दिख रही है, वो उसमें मर्ज हो गया है Autotune, ठीक है। तो उसके नोट्स को करेक्ट तो किया उसने, बट वो मर्ज हो गया उसमें। एक तो उसकी वेरिएशंस इतनी ज़्यादा थी तो उनको एक तो कंट्रोल किया, उसमें Autotune डाला, उसमें Autotune की फील डाली, बट उसको एग्जैक्टली अननेचुरल नहीं किया। बहुत ज़्यादा अच्छी टेक्निक है ये। अगर हम जल्दी से अगर बाकी के नोट्स कर लेते हैं, पिचिंग हो गई है कंप्लीट, जो भी शिफ्टिंग वाले काम थे सब मैंने कर दिए हैं। देखो ये चीज़ें तब करना जब प्रोजेक्ट कतई फाइनल हो जाए और मतलब बस एक्सपोर्ट करना, उससे पहले करना, ठीक है ना, एकदम स्टार्टिंग में मत करना। बाकी मिक्सिंग मिक्सिंग सब Autotune ऑटो मोड पे कर लेना, फिर लास्ट वाला जब सेक्शन आए तब तब जाके ये चीज़ करना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है जो नए बंदे कर रहे हैं। जो पुराने हैं, जो मेरे जैसे लोग हैं, उनके लिए तो ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है क्योंकि बहुत आसान चीज़ है, बट जो नए बंदे हैं उनको थोड़ा सा कन्फ्यूजन होगा, गलतियां भी होंगी, नोट्स गलत भी होंगे, कुछ आवाज़ भी ख़राब, मतलब जो है वो भी ख़राब कर देंगे वो। बट इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब वो ख़राब कर दिया तो वो अंडू नहीं हो सकता, एक तो अंडू हो सकता है। और कतई ऐसा हो जाए कि भाई ना मैं आगे जा पा रहा हूँ ना मैं पीछे जा पा रहा हूँ, तो क्या करो, अपना वहाँ से जाके वी एस टी रिमूव करो, डिलीट करो और वापस से चालू करो और वापस से ग्राफ मोड में आके सेम प्रोसीजर शुरू से शुरू कर लो। अब क्या करोगे, ठीक है। तो ये सॉल्यूशन निकल सकता है इसका, बट जो क्वालिटी आएगी और जो वोकल की जो एक नेचुरलनेस होगी वो बरकरार रहेगी, एकदम मस्त एकदम करारी वो आवाज़ आएगी। देखो, और यहाँ पे मैं पहले बता दे रहा हूँ, यहाँ पे मैंने ठीक से नहीं किया इसे शिफ्ट, ऐसे ही मैंने बस हवाबाजी में कर दिया, तो ये वाला नोट मैं ठीक से नहीं कर पाया, तो थोड़ा आलस में मैंने इसको ठीक नहीं किया, बट कोई बात नहीं। बाकी के नोट सारे अच्छे से मैंने पिच कर दिए हैं। अभी देखो पहले कैसा आ रहा था साउंड और अभी देखो कितना नेचुरल साउंड आ रहा है।
ਹੱਥ ਤੇਰਾ ਫੜਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਵੈਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲਾਂ, ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਦੂਰੋਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ, ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲਾਂ ਜਾਂ ਫੇ ਦੂਰੋਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ।
तो जो इंडस्ट्री लेवल की पिचिंग होती है वो ऑलमोस्ट ऐसे ही होती है। नोट्स को एकदम ओरिजिनल बनाया जाता है, एकदम नेचुरल बनाया जाता है, तब जाके ऐसी पिचिंग होती है। और वो जो हम सुनते हैं ना गानों में कि यार Autotune लगा हुआ बट ऐसा लग नहीं रहा कि लगा हुआ, पर हमें लग पता चल रहा है कि Autotune लगा हुआ बट रोबोटिक नहीं लग रहा है कुछ भी, ठीक है, अच्छा लग रहा है वो सुनने में कि हाँ ये कंपेटिबल है इसके। तो वो टेक्निक ये होती है। तो ऑटो मोड यार देखो, ऑटो मशीन खुद से क्या ही कर लेगी, ठीक है, इतना कुछ एआई सिस्टम नहीं आया है जो खुद से इतना काम कर लेगा। तो अब कई लोग बोलेंगे देखो Autotune प्रो में फ्लेक्स ट्यून है, देखो फ्लेक्स ट्यून है बट वो अभी भी ऐसा काम नहीं कर पाता है, ठीक है, क्योंकि अभी भी उतना ज़्यादा लेवल पे नहीं आ पाया Autotune कि वो खुद ब खुद इतना अच्छे से शिफ्टिंग कर पाए। तो वो हम उसे बताएंगे देखो भैया ऐसे शिफ्ट करना हर नोट पे, हम यहाँ पे हर नोट की रिट्यून स्पीड डिसाइड कर रहे हैं अपने एंड से कि इस नोट पे इतना Autotune लगेगा, इस पे इतना लगेगा, इस पे इतना जल्दी शिफ्ट होना है, इस पे इतना जल्दी शिफ्ट होना है, ठीक है। तो वो हम डिसाइड कर रहे हैं और उसे और ज़्यादा नेचुरल बना रहे हैं। तो मैन्युअली यार हमेशा अच्छा ही होता है काम। तो ये टेक्निक यूज़ करो और यूज़ करने के बाद यार नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि काम आई कि नहीं आई। और मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि ये टेक्निक ज़रूर काम आएगी, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट निकल के आएगा। हाँ, पर इसका मतलब ये नहीं है कि तुम अच्छी सिंगिंग नहीं करोगे और ये ट्राई करोगे और फिर बोलोगे नहीं मज़ा नहीं आया। अपनी तरफ से भी यार कुछ एफर्ट लगानी, यार बंदे ने सही गाया हुआ है, ठीक है ना, हल्के फुल्के यार छोटी मोटी मिस्टेक्स हैं वो इससे दूर हो जाती हैं, ठीक है। तो Autotune को मैं कतई भी ऐसे प्रेफर नहीं करता हूँ कि तुम अच्छा नहीं गाओगे और उससे लगा के सब कुछ ठीक कर लोगे। अपनी सिंगिंग को इम्प्रूव करो, रियाज वगैरह किया करो, तो थोड़ा बहुत बेट थोड़ा बहुत ट्वेंटी परसेंट भी बेटर गा लोगे ना तो बाकी का काम ये देख लेगा अपनी तरफ से। ट्वेंटी परसेंट तो गा ही सकते हो, इतना तो सभी गा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ जो भी म्यूजिक में इंटरेस्टेड हैं। तो चलिए दोस्तों ओवर एंड आउट।